Everyone, welcome back to Explain TV. Vincenzo के एपिसोड फाइव के साथ हम हाजिर हैं। एपिसोड फोर के लास्ट में Vincenzo ने वेयर हाउस में आग लगा दी थी। तो एपिसोड फाइव की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि जून हैंसियोक पे बहुत गुस्सा करता है और उसे मारता है और उसे समझाता है कि वेयर हाउस में आग लगने वाले को एक्सीडेंट की तरह दिखाना है, वरना कंपनी की रेपुटेशन पे बहुत असर पड़ेगा। आगे Vincenzo हैंसियोक से मिलता है और वो इस बात से और उससे बात करने से उसको समझ आ जाती है कि वो असल कंपनी का ओनर नहीं है। वहीं जून जो है वो योंग से बात करता है, तब उसे शक हो जाता है कि वेयर हाउस में आग लगाने में इसका हाथ है। जिसके बाद Vincenzo योंग से मिलता है और उसे बताता है कि हैंसियो कंपनी का रियल ओनर नहीं है। अब ये दोनों हैंसियो को रास्ते से हटाने का डिसाइड करते हैं ताकि रियल ओनर सामने आए। इधर हैन मियोंग को Vincenzo के बारे में बताता है कि वो एक ऑर्डिनरी लॉयर है और उसका रिकॉर्ड क्लीन क्लीन है, वो ये सब नहीं कर सकता। लेकिन मियोंग Vincenzo का फेस देखना चाहती है, इसीलिए वो प्लाजा में पहुंच जाती है जहां पर वो असिस्टेंट से मिलते हैं और फनी वे में असिस्टेंट उसे कहता है कि मैं ही Vincenzo हूँ, लेकिन वो समझ जाती है कि ये Vincenzo नहीं है। फिर वो बाहर आती है जहां सामने से योंग और Vincenzo आ रहे होते हैं। Vincenzo को देख के वो आगे जाती है और उनको पूछती है कि क्या तुम ही Vincenzo हो? तो योंग कहती है हाँ जी यही Vincenzo है, लेकिन ये आज आपसे बात नहीं कर सकते क्योंकि इसका गला खराब है। यह इसलिए किया था कि अगर Vincenzo मियोंग के सामने बात करता तो वो समझ जाती कि उसी ने उसे मारने की धमकी दी थी। जिसके बाद और रिसर्च करने पे इन लोगों को पता चलता है कि फार्मास्यूटिकल कंपनी सिर्फ एक मेडिसिन ही नहीं बल्कि काफ़ी कई सारी मेडिसिन बना रही है, जिसकी वजह से कई रिसर्चर्स मर रहे हैं और कहा और बहुत सारे ऑलरेडी मर चुके हैं। यही नहीं, इन लोगों को मर इन लोगों के मरने के बाद रिसर्चर्स के बारे में वो गलत रिपोर्ट्स देते हैं क्योंकि सारी मीडिया इनके हाथों में है। खैर आगे ये दोनों लॉयर वो उनके पास जाते हैं जो कि बैबल कंपनी के लिए केस लड़ रहा था। ये दोनों उसे केस छोड़ने के लिए कहते हैं लेकिन वो इनकी एक नहीं सुनता, इसीलिए Vincenzo धमका उसको धमकाता है कि अगर तुमने केस ना छोड़ा तो तुम्हें ये दुनिया छोड़ देनी पड़ेगी। फिर वो उन सब विक्टिम्स के पास जाते हैं जिन्होंने फार्मास्यूटिकल कंपनी के अगेंस्ट आवाज़ उठाई थी और ये वहाँ ये उन्हें कोर्ट में टेस्टिफाई करने के लिए कन्विंस करते हैं, लेकिन कोई भी एग्री नहीं होता क्योंकि उन्हें लगता है कि इस कंपनी को कोई नहीं हरा सकता। लेकिन Vincenzo के समझाने के बाद वो फाइनली टेस्टिफाई करने के लिए मान जाते हैं। दूसरी तरफ हैंसियोक अपनी कंपनी की न्यू मेडिसिन के बारे में बात करने के लिए कंपनी पहुंचता है और वहां सभी रिसर्चर्स के साथ हैंडशेक कर रहा होता है। वहीं एक रिसर्चर को ब्लड वॉमिटिंग होती है और वो अनकॉन्शियस हो जाता है। इस रिसर्चर का नाम ली है और वो प्लाजा में रहने वाले मंगशन का फ्रेंड है। अब हम प्लाजा में सीन देखते हैं जहां पार्क अपने गैंग के साथ खाना खाने के लिए प्लाजा में मौजूद एक रेस्टोरेंट में होता है, लेकिन इनका मेन मकसद रेस्टोरेंट का खाना बेकार बताकर इसे बंद करवाने का था। लेकिन इससे पहले वो ये लोग अपनी दंदा दादागिरी दिखाते Vincenzo वहां पहुंच जाता है और इनको फिर से एक बार अच्छे से सबक सिखाता है। वहीं मंगशिन अपने दोस्त से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाता है जिसे बैबल कंपनी के हॉस्पिटल में एडमिट किया हुआ था, जहां डॉक्टर शिन को बताता है कि ली के लिए हालत लोकीमिया की वजह से हुई है। इसे कंपनी इसमें कंपनी की कोई भी गलती नहीं है क्योंकि कंपनी अपने प्रोटोकॉल को सही से फॉलो करती है। ये सब सुनकर शिन समझ जाता है कि ये डॉक्टर भी फार्मास्यूटिकल कंपनी के साथ मिला है, क्योंकि ली ने शिन को ल्यूकीमिया के सिम्टम्स के बारे में पहले ही बता दिया। इसके बाद शिन प्लाजा के लोगों को इकट्ठे करके इस बारे में बताता है और ये लोग ली के जस्टिस दिलवाने का प्रॉमिस करते हैं, क्योंकि ली एक अच्छा इंसान था और वो सबकी काफ़ी हेल्प करता। बाद हम लॉयर वो को देखते हैं जहां जो प्लाजा में Vincenzo और योंग से मिलने आता है। यहाँ पर योंग उसके होश उड़ा देती है और उसे बताती है कि सारे विक्टिम्स टेस्टिफाई करने के लिए रेडी हो गए हैं, इसीलिए अब वो तुम्हें रिजेक्ट करें हैं क्योंकि तुमने फार्मास्यूटिकल कंपनी से पैसे लेकर सेटलमेंट कर ली थी। दरअसल वो उन्हें विक्टिम्स के साथ प्रॉमिस किया था कि वो उन्हें जस्टिस दिलाएगा, लेकिन पैसे ले के लालच में आकर उसने कंपनी से सेटलमेंट कर ली थी। अब योंग और Vincenzo ने विक्टिम्स के सामने उसकी पोल खोल दी थी, जिस वजह से विक्टिम्स उसको रिजेक्ट कर देते हैं और सब इन दोनों का साथ देने के लिए रेडी हो जाते हैं। अब अब ये सब सुनकर वो अपने ऑफिस की तरफ भागता है क्योंकि उसने सारे पैसे ऑफिस में छुपाए थे। लेकिन जैसे ही वो लॉकर ओपन करता है तो वहाँ सिर्फ डोनेशन के डॉक्यूमेंट्स पड़े होते हैं। इसका मतलब ये था कि Vincenzo ने उसके सारे पैसों को ढूंढ कर डोनेट कर दिया था। इसीलिए इसी दौरान एक स्ट्रेंजर वो पे अटैक करता है और ये सीन इधर ही ख़त्म हो जाता है। जिसके बाद योंग और Vincenzo मियोंग और हैन से मिलने जाते हैं, जहां योंग इन्हें वो के बारे में सब बता देती है और Vincenzo भी बोलता है, जिसकी आवाज़ सुनकर मियोंग को पता चल जाता है कि उस रात Vincenzo ने ही उसे मारने की धमकी दी थी। अब हैन और मियोंग समझ जाते हैं कि ये सब Vincenzo कर रहा है, इसीलिए मियोंग Vincenzo से रिवेंज लेने के लिए बैबल फार्मास्यूटिकल कंपनी के सभी केसेस को अकेले हैंडल करने का डिसाइड करती है। वहीं योंग को जब इस बारे में पता चलता है तो वो बहुत खुश हो जाती है क्योंकि वो मियोंग को भी बस हराना चाहती है, लेकिन लेकिन Vincenzo उसे समझाता है कि उसके जीतने के चांसेस सिर्फ 90 परसेंट हैं क्योंकि वो सोंग ने फार्मास्यूटिकल कंपनी के अगेंस्ट सभी एविडेंस को ख़त्म कर किया हुआ है और जज भी उनके उन्होंने ख़रीदा हुआ है। इसके बाद हम वो को देखते हैं जो एक बोरे में बंद करके एक बीच पे फेंका हुआ था और वो फिजिकली बिल्कुल ठीक था। इसके बाद हम योंग और Vincenzo को देखते हैं जो इस केस को लेकर इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे थे, लेकिन इनके पास टाइम बहुत कम था, इसीलिए योंग इस केस को मिड में पॉज करने के लिए का डिसाइड करती है ताकि उसे थोड़ा और टाइम मिल सके। दूसरी तरफ म्योंग भी केस को लेकर बहुत सीरियस थी और दिन रात एक करके हार्डवर्क कर रही। खैर आगे हेयरिंग की डेट आ जाती है जहां ये दोनों लॉयर्स टशन के साथ कोर्ट में एंट्री मारते हैं। प्लाजा के सभी लोग भी वहीं मौजूद होते हैं। यहाँ पर एपिसोड फाइव की एंडिंग होती है। हम आपको एपिसोड फोर सिक्स के साथ जल्दी मिलेंगे इंशाल्लाह। तब तक आप हमारे चैनल को subscribe करें, वीडियोस को Like करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको को प्रेस कर दें ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.